जय श्री राम दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे एक शानदार वीडियो में। दोस्तों आज का वीडियो हमारा बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। और दूसरी बात बच्चों, अब हमारे पास देखिए बिल्कुल भी समय नहीं है, तो आप लोग यार बिल्कुल भी लापरवाही मत करिएगा। सिर्फ तीन से चार मिनट का वीडियो, इसे एक बार जरूर देख लीजिएगा, ठीक है। तो दोस्तों आज हम पढ़ने वाले हैं bahadur kahani ka saransh। और एक बात मैं बता दूं, ये जो हमारा बहादुर कहानी है बहुत ही सरल है और आप लोग देख सकते हैं, आप सबकी सरलता के लिए मैंने बहुत ही कह सकते हैं जितना हो सके सरल से सरल शब्दों का प्रयोग करके लिखा हूँ, ताकि आपको जो एक ही बार में समझ में और आप दूसरा वीडियो ना देखें, क्योंकि आप दोस्तों समय नहीं है और जब समय ना हो तो हमें हर एक चीज़ को समझ के एकदम एक ही बार में देखना होता है, ताकि हम और भी टॉपिक को क्या कर सके, कवर कर सकें, ठीक है। तो दोस्तों आज हम पढ़ने वाले बहादुर कहानी। और एक दूसरी बात आप लोग ध्यान में रखिएगा, ये एक हमारा कहानी है, अगर हम कहानी को कहानी की तरह समझेंगे ना दोस्तों तो हमारे लिए बहुत ही सरल हो जाता है। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हमारी दादी नानी में क्या करती है, कहानियाँ सुनाती है और कहानियाँ जो है हमें वो जीवन पर्यंत याद रहता है। तो मैं आज आपको जो है वही दादी नानी वाला ही कहानी पढ़ाऊंगा, तो आप लोग यार बस एक बार वीडियो देखिए, बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। यानी अमरकांत जी द्वारा लिखी बहादुर कहानी एक मध्यम वर्गीय परिवार में जो है कह सकते हैं, परिवार में देखिए यहाँ पर थोड़ा मिस्टेक हो गया था, नौकर कर लीजिएगा। परिवार में नौकर के साथ परिवारजनों द्वारा किए गए कटु व्यवहार की कहानी है। यानी जो यह कहानी है किसके द्वारा लिखित है, अमरकांत जी द्वारा लिखी है। बहादुर जो है एक मध्यम वर्गीय परिवार में नौकर के साथ परिवारजनों द्वारा किए गए कटु व्यवहार की कहानी है, ठीक है। बहादुर नेपाल का बारह से तेरह साल का लड़का, यानी जो है बहादुर, जैसा कि आप देख सकते हैं हमारा बहादुर कहानी है, वह जो है एक नाम है, एक बच्चे का नाम है जो कि नेपाल का <clears throat> बारह से तेरह साल का लड़का है, ठीक है। जो अपनी माँ के दुर्व्यवहार से तंग आकर, यानी उसकी जो माँ थी उसकी माँ के दुर्व्यवहार मतलब उसको मारती थी, पीटती थी, डपटती थी, उससे जो है तंग आकर घर छोड़कर शहर चला आता है और निर्मला के परिवार में नौकर रख लिया जाता है। अब ये निर्मला कौन है? ये भैया ये निर्मला हमारी जो लेखक है अमरकांत जी की पत्नी है, ठीक है। उसके बाद देखिए चलिए हम समझते हैं। अब देखिए दोस्तों बहुत ही इंटरेस्टिंग है, बस आप लोग कहानी को कहानी की तरह समझे, बहुत ही आसान हो जाएगा, ठीक है। रख लिया जाता है। निर्मला और उसका परिवार बहादुर के प्रति पहले तो अच्छा व्यवहार करता है। अब भाई सांसारिक यही नियम है, कोई अगर नया चीज़ पहले आता है हम लोग बड़ा लाड प्यार दुलार करते हैं और वही काम यहाँ पर हो रहा है, ठीक है। निर्मला उसका परिवार बहादुर के प्रति पहले तो भैया अच्छा व्यवहार करते हैं, परंतु वे धीरे धीरे कठोरता बरतने लगते हैं। धीरे धीरे उनके स्वभाव में क्या होता है, बदलाव होता है और वो लोग कठोरता बरतने लगते हैं। देखिए बहादुर क्या, देखिए बहादुर जो है वह घर का सारा कार्य करता है, यानी बहादुर है घर का सारा कार्य करता है। इसके बावजूद जो है उसके ऊपर झूठी चोरी का इल्जाम लगाकर, यानी जो है इसके बावजूद जो है उसके ऊपर झूठी चोरी का इल्जाम लगाकर उसे अपमानित किया जाता है। अब देखिए यहाँ पर मजा कि भैया वो काम भी कर रहा है लेकिन झूठी चोरी का इल्जाम लगाकर उसे अपमानित किया जाता है। चलिए हम आगे भी समझते हैं। देखिए कहानी है, कहानी की तरह समझिए।
यानी अपमानित किया जाता है और पीटा जाता है। देखिए यहाँ पर भैया उसे झूठी चोरी का इल्जाम भी लगाते हैं, अपमानित करते हैं और साथ ही साथ क्या करते हैं, पीटते हैं। अंततः बहादुर घर छोड़कर चला जाता है। अब देखिए वह जो है अपनी माँ को क्यों छोड़कर चला जाता, इसी कारण क्योंकि उसकी माता उसकी मारती पीटती थी और भैया जब उसे मारे पीटेंगे तो फिर वही काम करेगा, घर छोड़कर चला जाता है। अब परिवार के सभी सदस्य उसे ढूंढते हैं। भैया क्या करें, सभी लोग ढूंढेंगे क्योंकि आलसी हो गए थे ना यार, क्योंकि उसके कारण सब आराम के आदी हो चुके हैं। यानी वो जब बहादुर था ना तो घर का सारा काम करता था, अब चला गया तो भैया सब ढूंढ रहे हैं। लेकिन देखिए होता क्या है कि बहादुर के चले जाने पर पश्चाताप करते हैं, लेकिन पश्चाताप करने का क्या फायदा जब चिड़िया चुग गई खेत। तो दोस्तों देख सकते हैं हमारा बहादुर कहानी बहुत ही सरल है और हमने आप सबके लिए जो है बहुत की पॉइंट को जो है कह सकते हैं रेड पेन और हरे पेन से लिखा है, ताकि इन पॉइंट को अगर ध्यान में रखेंगे तो आप अपने शब्दों में भी बनाकर लिख पाएंगे, ठीक है। तो दोस्तों आप सबकी यार सरलता के लिए मैंने बहुत ही सरल तरीके से लिखा। और हाँ एक इंपॉर्टेंट बात देखिए, हमारे पास समय नहीं है तो आप लोग यार चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर देना, क्योंकि अगला वीडियो में पंच लाइट पर लाने वाला, ताकि आपको नोटिफिकेशन प्राप्त हो सके, ठीक है। और उसे भी आप लोग तैयार कर लेना। और हाँ एक इंपॉर्टेंट चीज़ आपसे मैं जरूर चाहूँगा कि आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बताएगा कि स्कंदगुप्त नाटक के लेखक कौन है, यानी जयशंकर प्रसाद जी हैं कि नगेंद्र। देखिए एक क्वेश्चन मैं इसलिए पूछता हूँ यार ताकि आपके दस नंबर कंप्लीट हो। हाँ बहुत सारे बच्चे देखिए इसका उत्तर देते हैं क्योंकि यार उन्हें मालूम है कि यह दस नंबर हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो आप लोग भी इसका उत्तर हमें जरूर दीजिएगा, ठीक है। और हाँ दोस्तों कमेंट जरूर करिएगा कि हमारा वीडियो कैसा लगा, और कमेंट ये भी करिएगा कि आपको जो है कह सकते हैं आपको कोई भी सब्जेक्ट हो, उस सब आपका जो भी कोई भी विषय हो, कोई भी सब्जेक्ट हो, उससे संबंधित कोई भी अगर वीडियो चाहिए यार तो कमेंट जरूर करिएगा, क्योंकि यार कमेंट बॉक्स इसी लिए बना ताकि आप अपनी समस्याओं को हमें बता सकें। चलिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।